इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Shri Ram college of commerce, India का नंबर वन Commerce College, इसका admission process के बारे में। यहां पे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। ये वीडियो के बाद मेरा ये गारंटी है कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट पढ़ने का जरूरत नहीं, कोई भी वीडियो देखने का जरूरत नहीं। आपका सारा जितना भी डाउट है आप मुझे कमेंट सेक्शन में, इंस्टाग्राम में मुझे पूछते हैं, वो सारा मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरा डाउट क्लियर कर दूंगा। और मैं गारंटी देता हूं कि मैं जो पूरा डॉक्यूमेंट बनाया हूं ना, अभी आपको पीडीएफ दिख जाएगा स्क्रीन में जो मैंने क्रिएट किया है, सारे डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट को आपके सामने मैं एक डॉक्यूमेंट में डाल दिया हूं। और उसके बाद आपको मैं प्रेजेंट करके पूरा बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कि क्या वो जनरल टेस्ट कंपलसरी है, क्या मैथमेटिक्स कंपलसरी है, क्या किस तरीके से आपको मिनिमम मार्क्स लाना है CUET के अंदर, क्या क्या होने वाला है, पूरा तरीके से ये वीडियो में पता चल जाएगा। तो आपको क्या करना है, वीडियो बिल्कुल एंड तक देखना है, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। आपके लिए मैं वीडियो लेके आता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। और कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन पूछिए। इसके अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई भी डाउट आपका आएगा, लेकिन अगर अभी भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए और I can I will comment करना जो भी देख रहे हो, क्योंकि SRCC कैंपस में अगर आप लोग को आना है तो। और दूसरी बात, अगर आप लोग कुछ भी जानना चाहते हैं, पर्सनल डिटेल्स में जाना चाहते हैं, तो आप मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे आराम से कन्वर्सेशन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अब चलते हैं डायरेक्ट स्क्रीन पे। क्या आपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, इस पीडीएफ का नाम ही मैंने रख दिया है टारगेट SRCC admission. और यहाँ पे मैंने अपने जो मोबाइल से क्लिक किया था फोटोज SRCC का, वो मैं यहाँ पे लगाया हूं। और नीचे आप देख सकते हैं पूरा व्यू है SRCC का। और यहाँ पे आप, मैं बोलूँ ना, आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं ना, तो मुझे पता है कि आप लोग ये जरूर इसके सामने, ये कॉलेज के सामने फोटो खिंचाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जो ग्रेजुएशन मोमेंट है, जहाँ पे मैंने ये डाला है अपना फोटो, यहाँ पे डेट लिखा है पच्चीस चार दो हज़ार बाईस, यहाँ पे मेरा ग्रेजुएशन मोमेंट था जहाँ पे मैंने फोटो खिंचाया था। आप लोग भी इस किसी दिन, एक दिन ये आएगा जिस दिन आप ये फोटो खिंचाएंगे और पोस्ट करेंगे, तो इसीलिए आप लोग को ये वीडियो बिल्कुल एंड देखना है, क्योंकि आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप पता चल जाएगा। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप देख सकते हैं कि Delhi University, अब Shri Ram college of commerce Delhi university के अंदर आता है और साथ ही साथ Delhi University का जो भी admission process होता है वही SRCC का admission process होता है। Delhi University ने नोटिफिकेशन निकाल दिया है। आप लास्ट लाइन जहां पे पढ़ेंगे, solely solely based on the common university test CUET, जैसे कि आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे। साथ ही साथ यहां पे आप, मैं आपको बता दूं कि कंपटीशन बहुत ज्यादा हाई है। अब आप मान लीजिए कि एक कॉमन एग्जाम आप दे रहे हैं, जैसे BHU, JNU, DU, ये सारे कॉलेज के admission इसी CUET से होता है। तो अगर मेरा अच्छा मार्क्स आएगा तो मैं जरूर एम करूंगा top commerce college of India को एम करने के लिए। तो इससे क्या होता है कि आपका जो कंपटीशन है वो बढ़ जाएगा। भले ही मैं जेएनयू को सोच रहा हूं, बट मुझे इतना अच्छा मार्क्स आ गया कि मैं SRCC के लिए जा सकता, एलिजिबल हो सकता, तो मैं आराम से SRCC में admission ले लूंगा। तो इससे क्या होता है, कंपटीशन बढ़ जाएगा। और पिछले बार बहुत लोग को CUET के बारे में कम पता था, अब बहुत लोग को पता है, इससे भी कंपटीशन बढ़ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सीट जो है आप देख सकते हैं बीकॉम ऑनर्स के लिए सेवन सेवेंटी है और बीए इकोनॉमिक ऑनर्स के लिए 2007 है। ये पिछले साल का, पिछले साल का ब्राउचर में SRCC का ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में मिल जाएगा। तो आप लोग को पढ़ाई जो करना है बहुत ज़्यादा करना है। बाद में बात करते हैं कि मिनिमम क्या है, मिनिमम मार्क्स कितना आपको लेके आना है, लेकिन अभी स्टार्ट करते हैं CUET 2023। ये लेटेस्ट अभी जो निकला इंफॉर्मेशन बुलेटिन उससे मैं उठाया हूँ। यहाँ पे बहुत लोग बोलते हैं कि क्लास 12 में मुझे कितना मार्क्स लेके आना है। देखो क्लास 12 में आपको सिर्फ लाना है पासिंग मार्क्स, आपको सिर्फ पास करना है और कुछ भी लेना देना नहीं है। हालांकि उसका भी एक क्राइटेरिया होता है, जब आपका दो नम-, दो स्टूडेंट का और एक ही सीट है और दो स्टूडेंट का CUET मार्क्स सेम है, फिर क्लास 12 का मार्क्स देखा जाएगा, वो एक अलग सिनारियो है। लेकिन अभी तक आपको सिर्फ eligibility आपका कितना है कि क्लास 12 मस्ट हैव पास क्लास 12 और इट्स इक्विवेलेंट, ठीक है। उसके बाद आता है यहाँ पे आपको सिंपली जो जो वेबसाइट है ऑफिशियल वेबसाइट जो आपको हमेशा देखते रहना है, और वो है CUET का C U E T dot Samarth dot A C dot in और S R C C admission dot U O D dot A C dot in. ये दोनों वेबसाइट आपको देखना है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं एडमिशन रिलेटेड सारा इंफॉर्मेशन आपको CUET 2023 का ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट बाकी सब रीड कर सकते हैं, लेकिन फिफ्थ पॉइंट जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो इसीलिए क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं कि मैं उन एग्जाम्स को भी अटेम्प्ट दे दूं CUET में जो क्लास 12 सब्जेक्ट्स नहीं देख सकते। एक क्राइटेरिया ये होता है कि आप लोग जब जो सोच लीजिए फॉर एग्जाम्पल मैंने क्लास 12 में मैथ्स नहीं लिया था, बोर्ड एग्जाम में मैथ्स नहीं दिया था, अब मैं CUET में मैथ्स देना चाहता हूं, क्या मैं दे सकता हूं? Answer is big no and that is what is written in the fifth point. आप लोग क्लियरली देखिए यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट में लिखा है कि CUET में वही सब्जेक्ट्स आप लोग दे सकते हैं जो क्लास 12 बोर्ड एग्जाम में आपने दिया था। इसीलिए आप लोग क्लास 12 जब एग्जाम दे रहे हैं, जो क्लास 10 भी देख रहे हैं स्टूडेंट्स, जो लोग क्लास 11 में कॉमर्स लेना चाहते हैं, आप लोग अभी से चूज कर ले कि मुझे क्या क्या सब्जेक्ट्स का एग्जाम देना है बोर्ड एग्जाम में, वही आप लोग सब्जेक्ट्स क्लास 12 का जो बोर्ड एग्जाम में रहेगा वही आप लोग CUET में भी दे सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे eligibility, जो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूं कि आपको सिर्फ क्लास 12 पास करना है। और एक डाउट ये रहता है कि बहुत लोग टॉपर्स होते हैं, बहुत लोग क्लास 12 बहुत पहले दिए होते हैं, अब उन लोग को देना है CUET, क्या देते हैं यहाँ पे नो एज लिमिट है, आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं है। और अगर गैप ईयर भी है तो उससे भी कोई लेना देना नहीं है। आप लोग को सिंपली CUET पे मार्क्स लाना है और CUET का मार्क्स देख के ही आपको एडमिशन देगा, आपका कितना भी एज हो उससे कोई लेना देना नहीं है। फिर आता है यहाँ पे नॉर्मली क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा जो जो अपलोड करना है आपको, वो है फोटोग्राफ, आपका सिग्नेचर, आपका क्लास टेंथ का एडमिट कार्ड, रिजल्ट, आपका कास्ट सर्टिफिकेट अगर है तो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, पूरा रीड कर सकते हैं, मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि मेन इंपॉर्टेंट है आप लोगों को किस तरीके से एडमिशन है ना वो स्टेप बाय स्टेप बताना है। फिर यहाँ पे आप लोग को एक चीज़ याद रखिएगा कि अगर आप CUET फॉर्म भर रहे हैं तो उसका ईमेल आईडी और उसका मोबाइल नंबर बहुत ज़्यादा संभाल के रखना है, अपने हाथ में रखना है उसे, और उसे खोइएगा मत, क्योंकि आप और एक CUET फॉर्म नहीं भर सकते। अगर आपने और एक CUET फॉर्म भरा तो आपका एप्लीकेशन हो जाएगा रिजेक्ट और आप लोग का एलिजिबल ही नहीं रहेगा वो साल के लिए। तो इसे आप लोग याद रखिएगा। जो मेन पर्पस है ये वीडियो बनाने का वो अब आता है। First of all list A याद रखना, लिस्ट ए इसलिए मैंने छोटा रखा क्योंकि इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। और यहाँ पे आप या तो आप एक लैंग्वेज सेलेक्ट करना है जिससे आप इंग्लिश या इंग्लिश या हिंदी दोनों में से ज्यादातर मोस्टली स्टूडेंट्स यही सेलेक्ट करते हैं।
तो इसे छोटा रखा मैंने। यहाँ पे लिस्ट बी वन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है SRCC स्टूडेंट्स के लिए, और लिस्ट बी टू इसे आप अपने सेव करके रखेंगे। ये सारे जो डॉक्यूमेंट है मैंने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया, टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिए और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप लोग पूरा डॉक्यूमेंट जो है वो एक्सेस कर पाएंगे। लिस्ट बी वन और लिस्ट बी टू याद रखिएगा। आप चलते हैं बी कॉम ऑनर्स के ऊपर। अब देखो SRCC में सिर्फ दो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेस है। दो कोर्स कौन सा होता है, एक बी कॉम ऑनर्स और एक बी ए economics. ये मैं बार बार बोल रहा हूं। अब बी कॉम ऑनर्स का जो Official website पे है DU का इंफॉर्मेशन बुलेटिन में, बीकॉम ऑनर्स एलिजिबल होने के लिए आपको क्या क्या देना है, combination 1 या combination 2, इन दोनों combination में से कोई एक combination देना है आपको। और कौन सा combination देना है, अगर आप लोग कोई भी एक लिस्ट ए से इंग्लिश या हिंदी दोनों में से कोई भी कोई भी लैंग्वेज आपको दिख रहा है तो कोई भी एक लैंग्वेज ले लीजिएगा। मैथमेटिक्स या फिर अकाउंटेंसी, ये दोनों में से एक सब्जेक्ट देना कंपलसरी है आपको। याद रखिएगा कि दोनों में से कोई एक देना कंपलसरी है, दोनों नहीं। या तो आप मैथ्स दीजिए या फिर अकाउंटेंसी दीजिए। और any two subjects out of which at least one should be B B one, यहीं पे भी दोनों criteria, any two subjects which at least should be from list B one. आप लोग एक लैंग्वेज, एक मैथमेटिक्स या अकाउंटेंसी, उसके बाद दो सब्जेक्ट कोई भी अपना मर्जी से जो क्लास ट्वेल्व में आपने दिया था बोर्ड एग्जाम पे, उसमें से आप लोग दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, चूज कर सकते हैं, लेकिन एक सब्जेक्ट जो है वो लिस्ट बी वन में होना चाहिए। अभी मैं लिस्ट बी वन में आप लोग को दे सकते हैं, जैसे कि बिजनेस स्टडीज हो गया, अकाउंटेंसी यहाँ पे लिखा है, लेकिन आप लोग एक ही दे सकते हैं। फिर आता है आपका economics हो गया, आप इतना सारे सब्जेक्ट दे सकते हैं, mathematics, political science, Sanskrit, physiology, बहुत सारे हैं। यहाँ पे लिस्ट बी टू भी है, इसमें भी आप दे सकते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप है, एग्रीकल्चर है, physical education list B two, list B two में आता है, तो आप लोग ये कर सकते हैं। समझ गए। यहाँ पे बहुत सारे कॉलेजेस है जिसका मैं लिखा हूँ, यहाँ पे Shri Ram College of Commerce जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है। और फिर आता है बीए इकोनॉमिक ऑनर्स। देखो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये बीकॉम ऑनर्स से भी कॉम्प्लिकेटेड है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि क्या क्या आपको सेलेक्ट करना है। एक लैंग्वेज, एक ही combination है यहाँ पे, एक language, mathematics is compulsory, mathematics is compulsory अगर आप बीए इकोनॉमिक ऑनर्स में एनरोल करना चाहते हैं फॉर SRCC या फिर कोई भी Delhi University कॉलेज जो बीए economics देता है। और any two subject which at least one should be from B one, तो इसीलिए आपको बी वन का कोई एक सब्जेक्ट तो लेना ही पड़ेगा, उसके साथ मैथमेटिक्स और उसके बाद एक लैंग्वेज। तो आप लोग को यहां भी चार सब्जेक्ट, बीकॉम ऑनर्स में भी चार सब्जेक्ट, लेकिन बीकॉम ऑनर्स में दो combination है, यहां पे सिर्फ एक combination है जिसमें मैथ्स कंपलसरी है। अब यहां पे डाउट बहुत लोग का आता है कि क्या जनरल टेस्ट देना कंपलसरी है कि नहीं। देखो जनरल टेस्ट देना कंपलसरी नहीं है, ठीक है। आप लोग दोनों combination देख लिया, आपने बीकॉम ऑनर्स का देख लिया, बीए economics का देख लिया, जनरल टेस्ट कहीं नहीं लिखा है तो जनरल टेस्ट देना नहीं है, आप लोग को कोई भी जरूरत नहीं है जनरल टेस्ट देने का। लेकिन मैं फिर भी बोलूंगा कि आप लोग जनरल टेस्ट दीजिए। और यहां पे सिर्फ चार सब्जेक्ट मेंशन है, एक लैंग्वेज, मैथमेटिक्स या अकाउंटेंसी और कोई दो सब्जेक्ट जिसमें से लिस्ट वन भी होना चाहिए। मैं बोलूंगा आप लोग तीन सब्जेक्ट एक्स्ट्रा दीजिएगा ताकि आप लोग का बेस्ट सब्जेक्ट चूज किया जाए। यहाँ पे बेस्ट ऑफ कॉम्बिनेशंस लिया गया है, जैसे कि आपने देख सकते हैं बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट्स लिया गया, मतलब आपका जितना भी सब्जेक्ट्स में सबसे ज्यादा स्कोर आएगा, एक तो लैंग्वेज कंपलसरी हो जाएगा, एक मैथमेटिक्स कंपलसरी हो जाएगा, अकाउंटेंसी, और कोई दो सब्जेक्ट में, दोनों सब्जेक्ट में जो कम ज्यादा मार्क्स आएगा आपको वो ले लेगा कॉम्बिनेशन में। तो आप लोग ज्यादा सब्जेक्ट्स कर दीजिएगा, ये मेरा सजेशन है, ये उसको आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Shri Ram College of Commerce में बहुत सारे कॉलेज देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Shri Ram College of Commerce में यहाँ पे इतना सीट्स है। अगर आप लोग ऐसा सब्जेक्ट में टेस्ट नहीं देते हैं जो मैंडेटरी है, मान लीजिए आप बीए इकोनॉमिक ऑनर्स देना चाहते हैं और मैथ्स एग्जाम ही नहीं दिए, आप लोग इनएलिजिबल हो जाएंगे। दो सब्जेक्ट देना है जिसमें से बी वन होना है बीकॉम ऑनर्स या फिर बीए economics के लिए। अगर आप सिर्फ एक सब्जेक्ट एक्स्ट्रा देते हैं, एक सब्जेक्ट देते हैं, फिर भी आप एलिजिबल हो जाएंगे। जो कॉम्बिनेशन है वो फिट होना चाहिए आपका admission process में, वरना आप लोग एडमिशन के लिए इनएलिजिबल हो जाएंगे। जब आप लोग CUET दे देंगे, अब ये स्टेप टू आता है, जब आप लोग CUET दे देंगे तो उसके बाद क्या होगा, CUET आने के बाद आपको फिल करना है और एक फॉर्म जो है Delhi University का कॉमन पोर्टल, जैसे कि आपने देख सकते हैं CU common seat allocation system, CSAS बोलते हैं कॉमन सीट एलोकेशन सिस्टम को। यहां पे आपको Delhi University का एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है, भरना है फिर से, और भरने के बाद आपको प्रेफरेंसेस देना है, प्रोग्राम्स देना है और कॉलेजेस देना है। अगर आप Delhi University में एडमिट करना चाहते हैं तो Delhi University का फॉर्म भर दीजिए, उसमें आप कौन से कॉलेजेस में जाना चाहते हैं। मान लीजिए मुझे SRCC जाना है तो फर्स्ट चॉइस रहेगा मेरा SRCC B Com honours, SRCC B Com B A economics, और जितने भी कॉलेज यहाँ पे दे सकते हैं आप लोग प्रेफरेंस वाइज भर सकते हैं। फर्स्ट में मुझे क्या मिलेगा, मुझे फर्स्ट क्या चॉइस है मेरा SRCC, सेकंड मेरा क्या चॉइस है मुझे SGTB खालसा चाहिए, मुझे थर्ड क्या चाहिए मुझे हंसराज चाहिए। इस तरीके से आपको प्रेफरेंस भरना पड़ेगा। फिर आता है एलोकेशन कम एडमिशन। जब आप लोग प्रेफरेंस भर के सबमिट कर देंगे आप लोगों का सारा चीज हो जाएगा। फिर वो आएगा आपको दिखाएगा कि आपने कौन से कॉलेज को क्रैक किया है, वहां पे दिखाने लगेगा आपका पोर्टल में, जो पोर्टल में आप भरेंगे। यहां पे आप लोग जब भरेंगे तो आपको टू फिफ्टी रुपीज का और हंड्रेड रुपीज का एसएसटी एप्लीकेशन फॉर्म देना रहेगा, वो इरेलीवेंट है अभी के लिए, लेकिन मैं बता दे रहा हूँ। अब यहाँ पे बहुत लोग को सब्जेक्ट्स में ये आता है कि क्या-क्या सिनेरियोज में आपका एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे फाइव सिनेरियोज है। अगर आप लोग मिनिमम एलिजिबिलिटी जैसे मैंने बताया वो फुलफिल ही नहीं किया, आपने programs full program specific eligibility है वही क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किया, आपने सब्जेक्ट मैपिंग क्राइटेरिया सही से नहीं किया, जिन्होंने बताया कि क्लास ट्वेल्व बोर्ड एग्जाम है, वह जो क्लास ट्वेल्व बोर्ड एग्जाम का सब्जेक्ट है वही आप लोग CUET में दे सकते हैं। अगर आप लोग मैप ही नहीं किया अपना सब्जेक्ट को क्लास ट्वेल्व बोर्ड एग्जाम से अपना CUET का, तो आप लोग इनएलिजिबल हो जाएंगे। और अगर आपका इनवैलिड है डॉक्यूमेंट्स आप लोग जो सबमिट करते हैं या फिर कोई भी as as in case of you application form.
अब यहाँ पे मोस्टली ये सवाल आएगा कि भैया मुझे ये बता दीजिए मिनिमम मार्क्स कितना है CUET में लाने के लिए जो मुझे SRCC मुझे मिल जाएगा। लास्ट ईयर इतना टफ कंपटीशन था, लास्ट ईयर कम एप्लीकेशन आया था, फिर भी बहुत ज्यादा टफ कंपटीशन हुआ था। इस साल ज्यादा स्टूडेंट्स देंगे comparatively to the last year, इस साल और भी ज्यादा आने वाला है। मिनिमम मैं अपना एक्सपीरियंस से बोल रहा हूं, आउट ऑफ 800 आपको लाना है 760। ये याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि ये जनरल वालों के लिए मैं बात कर रहा हूँ, आप लोग S C, S T, O B C अपना थोड़ा सा क्राइटेरिया बना लीजिएगा इस 760 को बेंचमार्क लेके। लेकिन मैं एम बोलता हूँ आप लोग को करने के लिए 800 मार्क्स, मुझे मिनिमम मार्क्स से कोई मतलब ही नहीं है, ऐसा एटीट्यूड रखो। और मैं बोलूँ ना, आप लोग देखो एक एवरेज स्टूडेंट मत बनाओ अपने आप को, आप लोग एवरेज स्टूडेंट हो ही नहीं, आप लोग हो एक टॉप नॉच स्टूडेंट। आप लोग का ये माइंडसेट चेंज करना पड़ेगा कि मैं एवरेज स्टूडेंट हूँ, मुझसे नहीं होगा, ये नहीं चलने वाला। मैं भी एक जब क्लास 9 में था, क्लास 10 में था, मेरा भी 80 परसेंट ही ज़्यादा था, लेकिन मैं क्लास 12 में मैंने इतना मेहनत किया क्योंकि मैंने अपना माइंडसेट चेंज किया। और आप लोगों का गेम ही ये है माइंडसेट। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं ना, तो आप लोग चाहते हैं कि SRCC में आए, और SRCC में कैसा आएगा, सबसे पहला स्टेप है अपना माइंडसेट चेंज करो कि आप एवरेज स्टूडेंट नहीं, आप लोग बेस्ट परफॉर्म करेंगे, अपना 100% देंगे, बाकी सब भगवान पे छोड़ दो यार। आप लोगों को क्या करना है, अभी पढ़ाई करना है, अपना एवरेज स्टूडेंट छोड़ना है। यहाँ पे एक एडिशनल पॉइंट जो मैं देना चाहता हूँ वो है एस सी, एस टी और ओ बी सी के ऊपर। ओ बी सी का फिर लास्ट ईयर पे अभी आया था कि 31 मार्च 2022 का बाद जो है वो होना चाहिए, वो होना चाहिए 31 मार्च 2022 के बाद इशू होना चाहिए। आप लोग प्लीज़ ऐसा करिएगा कि 31 मार्च 2023 जब आएगा उसके बाद फिर से अप्लाई कर दीजिएगा और याद रखिएगा उसे ले लेने के लिए, क्योंकि बहुत लोग का क्या होता है कि लास्ट मिनट में नहीं मिलता है सर्टिफिकेट, क्योंकि सारे स्टूडेंट्स अपना चलाते हैं ओबीसी सर्टिफिकेट बनाने के लिए। तो आप लोग प्लीज़ अपने जो भी लोकल में है जो बनाते हैं ओबीसी सर्टिफिकेट, उनको बोल के रखिएगा 31 मार्च 2023 के बाद से आप लोग को इशू कराना है, वो आप लोग रख लीजिएगा। फिर यहाँ पे ओबीसी ईडब्ल्यूएस सब को दोनों ही वही है। फिर यहाँ पे ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट का भी वही है कि 31 मार्च 2023 का, यहाँ पे 22 लिखा है क्योंकि लास्ट ईयर का है, इस साल भी सेम रेप्लिका होने वाला है, तो आप लोग 31 मार्च 2023 के बाद ही इशू कराएगा। तो सारा चीज़ मैंने क्लियर कर दिया। अब मुझे नहीं लगता है कि आप लोग को कोई भी दिक्कत है। अगर कोई भी दिक्कत है आप लोग को सिंपली कमेंट सेक्शन में पूछना है मुझे डाउट, मैं सारे लोग का रिप्लाई करूंगा। इंस्टाग्राम में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहां पे ही रिप्लाई करूंगा। और एक चीज़ याद रखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, मैं आपके लिए वीडियो लाता हूँ, आपके लिए सारा चीज़ बनाता हूँ, इतना मेहनत करता हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और मिलते हैं तब तक के लिए बाय।